आप सबी ने नोटीस किया होगा जो हमारे नी यानी की घुटने होते हैं वो हमेशा काले ही होते हैं लेकिन घुटने काले क्यों होते हैं तो चलिए आज इसी के बारे में जान लेते हैं हमारे घुटने इसलिए काले होते हैं क्योंकि हमारे सरीर में मौजूद मिलानीन नामक पिगمن्ट जो हमारे सरीर को रंग देता है इस condition को हम hyper pigmentation कहते हैं जो कि हमारे सरीर के लिए harmless होता है मिलानीन हमारे सरीर में प्रेजेंट Special Skin Cell जो की मिलनोसाइट से बनता है हम सभी के सरीर में समान रूप से मिलनीन होता है लेकिन कुछ मानो सरीर अधिक मिलनीन बनाता है जब हमारा सरीर कम मिलनीन बनाता है तो सरीर के उपरी तुच्चा अपना नेचुरल कलर छोड़ने लगता है इस कंडिशन को हम विटी लिगो कहते हैं अब जान लेते हैं कि तुच्चा का कौन सा रंग सबसे ज़्यादा अट्रैक्टिक होता है तो चलिए जान लेते हैं आप ए आर्टिकल देख सकते हैं इसमें साब साब लिखा हुआ है अन्यू स्टेडी भाई मिजवरी स्कूल अग जर्नालिजम रिसर्चर सिंथिया फ्रिजबाई फाउंट एट पीपल परसीब अलाइट प्राउं स्किन ट्रोन तो बी मोर फिजिकली एक्ट्रैक्टिव देन अपेल और ड्रक स्किन ट्रोन ये नए स्टेडी में तो पालर जाने का मूड ही खराब कर दिया आप जिसका फोटो देख रहे हैं एक कुछी दिन पहले मेरे घर के गार्डेन में मिला था तो मैंने सोचा इस पर भी वीडियो बना लेते हैं तो चलिए वीडियो को कंटिनू करते हैं इस कीडा का नाम आप देख सकते हैं कितना बड़ा है और इसे जाइन्ट रेट वैल्बिट माइड भी कहते हैं और ये कहा जाता है कि पहले के ट्रेडिशनल इंडियन मेडिसीन इस कीडे से तेल निकाल कर इसका सिस्टमाल पेरलАइसिस को ठीक करने में किया जाता था I hope आज की knowledgeable वीडियो आपको बहुती पसंद आई होगी इसी तर के और amazing knowledge और fact जाने के लिए हमारे चैनल को subscribe करें और साथी साथ बेल आइकन उन करना ना भूलिएगा और अगर वीडियो पसंद आए तो like करें अपने दोस्तों के तक share करें और वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद